So hi guys I am CA Yash Khandelwal and बहुत सारे बच्चे मुझसे पूछते हैं कि सर कल डीटी का पेपर है हमारा तो आज हमको MCQs की प्रैक्टिस करनी चाहिए क्या? कुछ बच्चे होते हैं जिनका कोर्स कंप्लीट हो जाता है तो वो सोचते हैं हम एमसीक्यू प्रैक्टिस कर लें। बट बेटा प्लीज़ अभी एमसीक्यू प्रैक्टिस अलग से बिल्कुल भी मत करो, कुछ भी बुकलेट मत देखो अब अब ना सिर्फ अपने कंसेप्ट रिवाइज करो। अच्छा, आपने कुछ चीज़ें अगर मार्क की होगी, लिख के रखी होगी आपके लिए, वो आप देख सकते हो, पर अलग से एमसीक्यू प्रैक्टिस अब मत करो, बिल्कुल भी मत करो प्रैक्टिस, और MCQs खोल के देखो ही मत अब, ठीक है। अगर आपके कंसेप्ट पूरे अच्छे हुए ना तो आपको MCQs वैसे ही पेपर में बन जाएंगे, है ना। तो आपको अलग से होल एंड सोल बैठ के सॉल्व करने के, देखने की ज़रूरत नहीं है। और आरटीपीज एमटीपीज भी देख रहे हो ना अभी, तो डायरेक्टली क्वेश्चन आंसर साथ में देखो, जो भी देख रहे हो सॉल्यूशन के साथ देखो, खुद को टेस्ट मत करो। क्वेश्चन आंसर भी जो पढ़ रहे हो वो क्वेश्चन के साथ आंसर भी देखो साफ साफ, ठीक है, ओके। और MCQs के लिए ना जो पूरी बुकलेट है उसके ट्रिकी पॉइंट्स का एक वीडियो मैं थोड़ी देर में डालूंगा, ठीक है, यूट्यूब पे, तो मेरे यूट्यूब चैनल पे चेक कर लेना, और उसकी शीट मेरे Telegram channel पर रहेगी तो वो चेक कर लेना आप लोग, ठीक है। अभी थोड़ी देर में आधे एक घंटे में डाल दूंगा मैं, तो वो चेक कर लेना, तो आपके लिए अच्छा रहेगा, ठीक है। All the best.